नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। Gayatri jyotish Kendra में प्रतिदिन आप लोगों के ढेर सारे मैसेज, ढेर सारी कॉलें आती हैं और बहुत से लोगों के ऐसे मैसेज भी आते हैं कि गुरुजी आप उपाय के जो वीडियो हैं वो बहुत अत्यधिक मात्रा में लेके आते हैं और जो कुंडली से संबंधित जानकारियाँ होती हैं, ग्रहों से संबंधित जानकारियाँ होती हैं, वह आप बहुत कम मात्रा में लेके आते हैं। इसके पीछे का कारण यह है कि जो हम उपायों के वीडियो आप लोगों के लिए लेके आते हैं वह आपकी सीधी समस्याओं से जुड़े हुए होते हैं और आप उन उपायों को करके अपनी समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। ग्रह कुंडली की जानकारी आप लोगों को कम होती है, तो ग्रह कुंडली की जानकारी अभी तो हमारा चैनल नया है, धीरे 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 हम आगे को अवश्य ही लाने का प्रयास करेंगे, किंतु इस अवधि में यदि आप लोगों को जानकारी जन्मपत्री से संबंधित यदि चाहिए होती है तो आप अपने नज़दीक के गुरुजियों को दिखा सकते हैं। आप न्यूनतम शुल्क में हमारे यहाँ से भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। किंतु कुछ लोगों के ऐसे मैसेज आए थे जिन लोगों को संशय है कि पंडित जी कुंडली देखते हैं नहीं देखते हैं, या ये जानते हैं नहीं जानते हैं, तो इस विषय में तो हम मैं आपसे यही कहूँगा, पहले आप अपने गुरुजी लोगों को दिखा लीजिए और अंत में एक बार आप हमें भी दिखा सकते हैं, आपका संशय दूर हो जाएगा कि हम जानते हैं नहीं जानते हैं। फिलहाल बात करते हैं आज के इस वीडियो की, यानी कि इस जानकारी की। आज हम आप लोगों को बताएंगे कि घर में तीन चीज़ें अत्यधिक समय तक नहीं रहनी चाहिए। ज़्यादा समय तक यदि वह रहे तो घर में बड़ी मुसीबतें भी वह चीज़ें लेके आती है, अकस्मात परेशानियां लेके आती है, स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां उत्पन्न हो सकती है, एकाएकी किसी प्रियजन का हमसे दूर होना, यानी कि किसी प्रकार की अनहोनी होने की संभावना बन सकती है। यानी कि कुल मिला के उन तीन चीज़ों का अत्य अत्यधिक समय तक घर में रहना हानिकारक ही है। उन्हें भूल कर भी ज़्यादा समय तक अपने घर पे ना रखिए। यदि इस समय पे आप परेशानियों में घिरे हुए हैं, कोई मुसीबतें आपके सर पे हैं, तो ध्यान दीजिए कहीं ये तीन चीज़ें तो आपके घर में तो नहीं पड़ी हुई है। जिनमें से पहला बताया गया है कि फटा जूता, फटा चप्पल, फटा मोजा, यानी कि टूटे जूते, चप्पल, मोजे कोई भी आपके घर में नहीं होनी चाहिए ज़्यादा समय तक। यानी कि कोई जूता फट चुका है, मोजा फट चुका है और आपने उसको साइड कर लिया है, पहले तो पहनना नहीं चाहिए। यदि घर पे भी वो रखा हुआ है वह बहुत बड़ा अपशकुन माना गया। वह जूता जिसने आपको पूरी दुनिया घुमाया, जिसने आपको सब कुछ दिया, जूते को लक्ष्मी का रूप भी माना जाता है। तो इसलिए ये चीज़ यदि घर में हो तो अगर टूटी फूटी तो इसको घर से दूर कर देना चाहिए, ज्योतिष शास्त्र में अशुभ माना गया है। दूसरा माना गया है तिल का तेल। तिल का तेल वो तेल होता है जो दीपक जलाने के लिए और विशेष तौर पे शनिदेव को प्रिय होता है। शनिदेव से संबंधित जो परेशानियां होती हैं, जैसे अक्सर वैसे तो देखा जाता है कि कलयुग में 80% जो समस्याओं का कारण है वह शनिदेव से संबंधित ही होते हैं। जो परेशानियां हमें मिलती हैं 80% जो हम सर्वजन में देखने में आती है वो शनिदेव से ही जुड़ी हुई होती हैं। तो तिल के तेल के बारे में बताया गया है कि इसका उपयोग घर में लगातार नियमित तौर पे दीपक जलाने के लिए करना चाहिए। यदि यह कहीं पे दीपक का जो सिलसिला है टूट गया या तिल का तेल आपके घर में कहीं पे रह गया, यानी कि उसका इस्तेमाल नहीं हो रहा, यह बहुत बड़ा अपशकुन माना गया है। यह कई प्रकार की दिक्कतें लेके आता है, व्यक्ति को कंगाल बना देता है। कहते हैं यदि तिल का तेल ज़्यादा समय तक घर में रहा तो, तो भूल कर भी यदि घर में तिल का तेल हो तो उसको फटाफट आप उसका दीपक आदि जला सकते हैं, उसको आप निपटा दीजिए। नया भी लाए तो इस चीज़ को आप ध्यान अवश्य दीजिए। तीसरा बताया गया है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, घर के भीतर रसोई यानी किचन में नमक हो और वह गीला हो जाए तो गीले नमक को ना तो इस्तेमाल करना चाहिए और जैसे ही उस पर नज़र पड़े उसे घर से दूर कर देना चाहिए। उसका प्रभाव तो यह बताया गया है कि वह लंबे समय तक व्यक्ति के ऊपर पे अपने अशुभ प्रभाव को छोड़ जाता है। तो नमक यदि गीला हो जाए तो तुरंत ही उसे अपने घर से बाहर कर लीजिए। विशेष तौर पे बरसात आदि के समय पे यह हो जाता है, या कभी भी उस पे पानी आदि गिर गया, या कभी किसी कटोरे बर्तन पे भी यदि आपने नमक रखा है तो भूल कर भी उसमें पानी डालकर उसको ज़्यादा समय के लिए घर पे ना छोड़े। यह बहुत बड़ा अशुभ एक लक्षण माना गया है जो कि व्यक्ति के ऊपर भीषण आपदाओं को, भीषण परेशानियों को लेके आता है। तो घर के भीतर यह चीज़ भी ज़्यादा समय तक यानी कि गीला नमक आदि है तो उसको दूर कर देना चाहिए, ज़्यादा समय तक अपने घर के पास नहीं रखनी चाहिए। तो ये तीन चीज़ें ज्योतिष शास्त्र में काफ़ी महत्वपूर्ण बताई गई हैं कि घर के भीतर यह चीज़ें नहीं रहनी चाहिए, इन पे जैसे ही नज़र पड़े वैसे ही इनको दूर कर दो। होने के लिए अन्य चीज़ें भी होती है, टूटा शीशा माना गया, इलेक्ट्रॉनिक सामान है और भी कई प्रकार की चीज़ें हैं, किंतु इन तीनों को काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। इसीलिए यह वीडियो हम आप लोगों के लिए आज लेके आए हैं, जानकारी लेके आए हैं। यदि यदि यह जानकारी आप लोगों को पसंद आई, आप जानकारी से प्रभावित रहे तो आप वीडियो को जरूर लाइक करें, आगे बढ़ाकर शेयर करें। नए लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ढेर सारी बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ हमारे चैनल पे हैं, आप देख सकते हैं। बेल आइकन को भी आप दबा सकते हैं। जिन लोगों ने भी आज तक, कई फ़ोन हमारे पास ऐसे आते हैं कि वो लोग कहते हैं गुरुजी नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है, तो आप चेक करिए, आपने बेल आइकन नहीं दबाया होगा तो बेल आइकन को दबाइए। बहुत अच्छी अच्छी जानकारी के वीडियो समय समय पर आप लोगों को मिलते रहेंगे। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।